हेलो दोस्तों, नमस्कार। Stock market share YouTube channel में आपका स्वागत है। अभी हम बात करने वाले हैं mic electronics limited share की, क्योंकि इससे संबंधित जो छः फरवरी को जो इसका क्यू थ्री का रिजल्ट जारी होना था, जो बोर्ड मीटिंग में इसका फैसला होना था, वो फिलहाल जारी हो चुका है। तो हम इस वीडियो में इस क्यू थ्री के रिजल्ट को डिटेल से पढ़ने की कोशिश करेंगे और साथ ही साथ इसमें कुछ और भी निर्णय लिए गए हैं जिसके अपडेट आज यानी सात फरवरी को निकल के सामने आए हैं, उसे भी हम इस वीडियो में डिटेल से देखने वाले हैं। और जो अपडेट आए हैं वो मैनेजमेंट में बदलाव से संबंधित अपडेट निकल के सामने आए हैं और उस पर पोस्टल बैलेट के माध्यम से वोटिंग भी हुई है, जिसे हम इस वीडियो में डिटेल से देखने वाले हैं। और साथ ही साथ हम ये भी देखने की कोशिश करेंगे, चूँकि ये जो रिजल्ट है छः फरवरी को आया है, तो इसका मार्केट ने इस रिजल्ट को कैसे लिया है, क्या इस शेयर में आज तेज़ी बनी रही या गिरावट देखी गई, इन सब चीज़ों को भी हम इस वीडियो में डिटेल से देखने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें अनाउंसमेंट या न्यूज़ जो निकल के सामने आई है, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं छः फरवरी को इसका रिजल्ट जारी होता हुआ नजर आया है। और ये जो पोस्टल बैलेट से संबंधित न्यूज़ निकल के जो जिसके बारे में हम पिछले स्लाइड में अभी चर्चा किए हैं, उससे संबंधित भी न्यूज़ ये सात तारीख को आती हुई दिखाई दी है। तो चलिए हम इसे एक एक करके देख लेते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें इसमें जो रिजल्ट निकल के सामने आया है उसकी, और जो आउटकम जो मीटिंग हुई है जो छः फरवरी को, उसमें कुछ ये जो फाइनेंशियल रिजल्ट इसके बारे में यहाँ बता रहे हैं कि ये जब छः फरवरी को मार्केट ओपन था उसी समय ये जारी होता हुआ दिखाई दिया था। तो अब हम अगर बात करें इसके रिजल्ट की, तो ये यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो रिजल्ट है फिलहाल स्टैंड एलोन रिजल्ट है और इस ये जो कंपनी है अभी स्टैंड एलोन ही रिजल्ट ये जारी करते हुए दिखाई दी है। और ये जो सेगमेंट आप देख रहे हैं ये फिलहाल जो दिसंबर का क्वार्टर बीता है उसका ये रिजल्ट यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और ये जो सेगमेंट है ये सितंबर क्वार्टर टू का यहाँ सेगमेंट दिखाया गया है और ये पिछले साल दिसंबर 2022 के क्वार्टर थ्री का यहाँ पे सेगमेंट दर्शाया गया है। और ये जो आप देख रहे हैं डेटा, सारे जो डेटा दिए गए हैं ये करोड़ में दिए गए, अर्थात हम इसे करोड़ में पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करें रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन की, अर्थात जो इसका वास्तविक बिजनेस है जिससे ये व्यापार करके ये रेवेन्यू प्राप्त करती है, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि दिसंबर माह के क्वार्टर में ये फिलहाल साढ़े सत्रह करोड़ का टोटल रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन प्राप्त करते हुए नजर आ रही है, जबकि पिछले साल सेम क्वार्टर अर्थात दिसंबर 2022 में ये एक करोड़ पच्चीस चौबीस लाख का ये कारोबार करते हुए दिखाई दी थी। वहीं अगर हम बात करें सितंबर माह की, तो सितंबर माह के क्वार्टर टू में ये फिलहाल सात करोड़ का टोटल रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन प्राप्त करती हुई नजर आई थी। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इसमें रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में न केवल ईयर ऑन ईयर बेस पे अच्छी खासी वृद्धि दिखाई दे रही है, लगभग सोलह से सत्रह गुना, जबकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे भी लगभग दो से तीन गुना वृद्धि देखने को मिल रही है। वहीं पर अगर हम बात कर लें इसके टोटल इनकम की, तो ये क्वार्टर थ्री जो बीता है दिसंबर 2023 का, उसमें ये फिलहाल 18 करोड़ का टोटल कारोबार यानी इनकम प्राप्त करते हुआ दिखाई दे रहा है, जबकि पिछले सेम क्वार्टर अर्थात दिसंबर 2022 में ये लगभग 2 करोड़ का टोटल इनकम प्राप्त किया था। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ईयर ऑन ईयर बेस पे इसके टोटल इनकम में लगभग 9 गुना की वृद्धि दिखाई दे रही है। वहीं अगर हम बात कर लें कि जो क्वार्टर टू बीता है सितंबर 2023 का उसकी, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं टोटल ये सात करोड़ चौबीस लाख का कारोबार करी थी, टोटल इनकम प्राप्त करी थी, जो फिलहाल दिसंबर क्वार्टर थ्री में ये बढ़ के अठारह से साढ़े अठारह करोड़ पर पहुंचता हुआ दिखाई दे रहा है। इस हिसाब से आप देखिए इसमें लगभग दो गुने के आसपास वृद्धि दिखाई दे रही है ये क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे। अब हम अगर बात कर लें यहीं पे इसके टोटल एक्सपेंस की, अर्थात ये जो कंपनी है वो कितना एक्सपेंस करती हुई नजर आई है, कितना खर्चा करते हुई नजर आई है, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जो दिसंबर का क्वार्टर थ्री बीता है उसमें फ़िलहाल ये पंद्रह करोड़ साठ लाख का टोटल खर्चा करी है, जबकि पिछले सेम क्वार्टर था दिसंबर 2022 में ये दो करोड़ चौहत्तर लाख अर्थात तीन करोड़ के आसपास खर्चा करते हुई दिखाई दी थी। जबकि सितंबर माह के क्वार्टर की अगर हम बात करें 2023 के, तो इसमें साढ़े पाँच करोड़ के आसपास खर्चा करती हुई दिखाई दी थी। तो इस हिसाब से आप देख रहे हैं ये जो कंपनी है उसमें खर्चे में तो वृद्धि हुई है, साथ ही साथ न केवल ये ईयर ऑन ईयर बेस पे ये वृद्धि दिखाई दे रही है इसके खर्चे में, बल्कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे भी इसमें ठीक ठाक वृद्धि दिखाई दे रही है। लेकिन चूंकि ये जो इनकम, टोटल इनकम में जो वृद्धि दिखाई दे रही है वो एक्सपेंस से ज़्यादा वृद्धि दिखाई दे रही है, जिसके कारण इसका जो क्वार्टर थ्री का जो रिजल्ट ये आया है वो सुधरता हुआ आगे आपको दिखाई देगा। हम अगर बात करें यहाँ पे प्रॉफिट बिफोर टैक्स की, अर्थात टैक्स देने से पहले जो प्रॉफिट प्राप्त होता है, जिसमें हम, हम जो है जो टोटल इनकम प्राप्त हुआ रहता है और जो उसमें से जो टोटल एक्सपेंस प्राप्त हुआ होता है उसको घटाने के बाद जो एक्सेप्शनल आइटम्स में से जो एक्सेप्शनल आइटम होते हैं उसमें जो इनकम या एक्सपेंडिचर हुआ रहता है उसे जोड़ते और घटाते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जो इनकम हुआ है वो फिलहाल सितंबर क्वार्टर टू में ये छः करोड़ साढ़े छः करोड़ जुड़ता हुआ नज़र आ रहा है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं दिसंबर का क्वार्टर थ्री जो बीता है उसमें फिलहाल कोई भी एक्स, जो एक्सेप्शनल आइटम है उसमें वो इंक्लूड नहीं किया गया है या एक्सक्लूड नहीं किया गया है, और फिलहाल इसमें दो लगभग तीन करोड़ के आसपास ये प्रॉफिट बिफोर टैक्स प्राप्त करता हुआ दिखाई दे रहा है। जबकि अगर हम बात करें क्वार्टर टू के अर्थात सितंबर 2023 के क्वार्टर टू की, इसमें आप देख रहे हैं इसका जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स दिखाई दे रहा है वो साढ़े आठ करोड़ के आसपास दिखाई दे रहा है, और ये इसलिए दिखाई दे रहा है क्योंकि इस, इसमें एक्सेप्शनल आइटम जो होते हैं उसमें लगभग साढ़े छः करोड़ की वृद्धि देखी जा रही है, और उसे जोड़ने के बाद में ये फिलहाल साढ़े आठ करोड़ के आसपास ये प्रॉफिट बिफोर टैक्स दिखाता हुआ नज़र आ रहा है। जबकि अगर हम बात कर ले दिसंबर 2022 के क्वार्टर की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इसमें एक माइनस में एक करोड़ के आसपास घाटे में कंपनी जाती हुई दिखाई दे रही है। तो इस हिसाब से आप देख रहे हैं कि ये जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है, इसमें ईयर ऑन ईयर बेस पे तो इसमें अच्छी खासी वृद्धि देखी जा रही है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे भी इसमें अच्छी खासी वृद्धि देखी जा रही है। लेकिन आपका ये डेटा है ये थोड़ा कंफ्यूज कर रहा होगा। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ आपको बता दूँ कि एक्सेप्शंस आइटम को हटा के अगर आप जब जोड़ेंगे तो ये अच्छा खासा प्रॉफिट में आता हुआ दिखाई देगा। अब हम अगर बात कर लें इसके प्रॉफिट फॉर द पीरियड की, जो कि इसका ओरिजिनल प्रॉफिट होता है, अर्थात इसे नेट प्रॉफिट के नाम से भी जानते हैं, इसे वास्तविक प्रॉफिट के नाम से भी जानते हैं, जिसमें जो जो खर्चे के अलावा जो टैक्स होते हैं उसको घटाने के बाद जो प्रॉफिट बचता है उसे ओरिजिनल प्रॉफिट या प्रॉफिट फॉर द पीरियड के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जो क्यू थ्री का रिजल्ट आया है दिसंबर 2023 के क्वार्टर का, उसमें ये फिलहाल 2.7 करोड़ का ये total profit for the period प्राप्त करती हुई नज़र आ रही है, जबकि पिछले सेम क्वार्टर में ये एक करोड़ के आसपास घाटे में थी। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये घाटा जो है ये पॉजिटिव में यानी प्रॉफिट में बदलता हुआ नज़र आ रहा है और ईयर ऑन ईयर बेस पे ये धमाकेदार प्रदर्शन करते हुए नज़र आ रही है। वहीं अगर हम बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे, तो फिलहाल इसमें ये पिछले क्वार्टर यानी सितंबर 2023 के क्वार्टर में ये लगभग साढ़े आठ करोड़ का टोटल प्रॉफिट फॉर द पीरियड प्राप्त करती हुई नजर आई थी। और ये इसलिए आई थी क्योंकि इसमें लगभग साढ़े छः करोड़ के आसपास इसमें एक्सेप्शनल आइटम जुड़े थे, जिसके कारण ये साढ़े आठ करोड़ का कारोबार यानी प्रॉफिट फॉर द पीरियड प्राप्त करती हुई नजर आई थी, जिसे हम अभी ऊपर देख चुके हैं। तो अगर क्वार्टर क्वार्टर बेस पे अगर तुलना करें तो आप देख रहे हैं कि इसमें ये घटता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन वास्तविक रूप से ये बढ़ता हुआ दिखाई देगा क्योंकि इसमें एक्सेप्शनल आइटम जुड़ा हुआ है और ये साढ़े आठ करोड़ से ये घट के लगभग तीन करोड़ पे पहुंचता हुआ दिखाई दे रहा है प्रॉफिट फॉर द पीरियड. तो अब हम अगर बात कर लें इसके अर्निंग पर शेयर की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इसका जो अर्निंग पर शेयर दिखाई दे रहा है ये एक तरफ जहाँ ईयर ऑन ईयर बेस पे इसमें अच्छी खासी वृद्धि दिखी जा रही है और ये माइनस में 0.04 से बढ़ के प्लस में 0.12 पे पहुंचता हुआ दिखाई दे रहा है, जबकि क्वार्टर क्वार्टर बेस पे इसमें गिरावट देखी जा रही है 0.37 से ये घट के 0.12 पे पहुंचता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन इसमें एक्सेप्शनल आइटम जुड़ जाने के कारण ये संभावना बनी है। अगर ये एक्सेप्शनल आइटम इसमें नहीं जुड़ता तो इसका न केवल नेट प्रॉफिट में अच्छी खासी वृद्धि ग्रोथ दिखाई देता क्वार्टर क्वार्टर बेस पे, बल्कि अर्निंग पर शेयर में भी अच्छी खासी ग्रोथ दिखाई देती क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे। तो कुल मिला जुला इसका जो क्यू थ्री का रिजल्ट निकल के सामने आया उसका लब्बो लुबाब बस एक ही है, इसमें गजब का कंपनी ने परफॉर्मेंस दिखाया है। अगर एक्सेप्शनल आइटम को छोड़ देंगे तो ये कंपनी अपने आप में अच्छी खासी ग्रोथ करते हुए दिखाई दे रही है और ये एक तरीके से कहा जाए तो लगभग पाँच स्टार के रूप में इसे परफॉर्मेंस को स्टार दिया जा सकता है। ये आप जानते हैं ये जो कंपनी है एलईडी प्रोडक्ट के सेगमेंट में अच्छा खासा काम करती हुई नज़र आई है, आती है। और ये जो अमृत भारत स्टेशन योजना जो सरकार द्वारा एक परियोजना चलाई जा रही है, जिसमें 1275 जो स्टेशनों हैं उसको रिनोवेशन होना है, उसमें नई नई चीज़ें लगनी हैं, उसमें ये जो एलईडी प्रोडक्ट है वो भी लगते हुए दिखाई दे रहे हैं। और पिछले दिनों जब हम वीडियो आपको बनाए, बना के बताए हैं कि इसे लगातार प्रोजेक्ट पे प्रोजेक्ट मिलते जा रहे थे, अभी फ़िलहाल इसको प्रोजेक्ट मिलना रुका हुआ है, लेकिन जैसे ही लोकसभा चुनाव फाइनल होगा आप देखेंगे कि फिर से ये कंपनी सक्रिय होती हुई दिखाई देगी। और ये जो एलईडी प्रोडक्ट आप दिखाई दे रहे हैं, इसमें जो रेलवे में आप देख रहे होंगे जिस पे ट्रेन का नाम लिखा रहता है और साथ ही साथ जो डेट टाइम लिखा रहता है, इन सब चीज़ों को वो एलईडी यही कंपनी बनाती हुई नज़र आती है। इसके अलावा जो एक्सचेंज है, एक्सचेंज का जो छत पे ये लगा रहता है एलईडी, वो भी यही कंपनी बनाते हुए नज़र आती है। इसके अलावा इसके क्लाइंट की अगर हम बात करें तो इसमें टाटा है, बिरला है, रिलायंस है और इसके अलावा आरबीआई है और अदर बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, सुजुकी है। इसके अलावा और भी बहुत बड़ी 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 कंपनियां इसकी क्लाइंट होती हुई दिखाई देती हैं। फिलहाल अगर एलईडी प्रोडक्ट की बात करें तो इसी सेगमेंट में इसके अच्छा खासा परफॉर्मेंस होता हुआ दिखाई दे रहा है और क्वार्टर थ्री में ये सत्रह करोड़ के आसपास ये कारोबार करती हुई नज़र आ रही है, जबकि पिछले साल सेम क्वार्टर में ये लगभग एक करोड़ का कारोबार करी थी और सितंबर 2023 के क्वार्टर टू में ये पाँच करोड़ का कारोबार करती हुई दिखाई दी थी। तो इसका कारोबार जो है एलईडी प्रोडक्ट का वो बहुत तेज़ी से ग्रोथ करता हुआ दिखाई दे रहा है। जबकि अगर हम बात करें मेडिकल एंड अदर एप्लीकेशंस की तो इसमें फ़िलहाल कोई भी ग्रोथ नहीं दिखाई दे रहा है, जबकि ऑटोमोबाइल्स में भी इसमें ठीक ठाक ग्रोथ दिखाई दे रहा है ईयर ऑन ईयर बेस पे, लेकिन क्वार्टर वन क्वार्टर बेस पे ये फ़िलहाल इसमें घटता हुआ दिखाई दे रहा है। तो कुल मिला जुला कर आप देख रहे हैं कि सेगमेंट वाइज में भी ये एलईडी प्रोडक्ट में गजब का इसको परफॉर्मेंस ये दिखाते हुए नज़र आ रही है। हम अगर बात कर लें दूसरे न्यूज़ की जो कि सात फरवरी को निकल के सामने आया है, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इसमें कुछ मैनेजमेंट में बदलाव के संबंधित कुछ वोटिंग हुई है, जिसके बारे में यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो मिस्टर सबिता जो घांटा जी हैं उनको इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के रूप में जो कंपनी नामित कर रही है और ये पाँच साल के टेन्योर के साथ ये शुरू होती हुई दिखाई देंगी, जिनका टेन्योर जो है नवंबर ग्यारह दो हज़ार तेईस से शुरू हो गया है। वहीं जो दूसरा रिपॉइंटमेंट किया गया है वो मिस्टर शिवानंद जो स्वामी जो मिटिकिरी हैं उनको अपॉइंटमेंट किया गया है, वो होल टाइम डायरेक्टर के रूप में इन्हें तीन साल के पीरियड से ये आते हुए दिखाई दे रहे हैं, जो कि 27 मई से अपना कार्यभार संभालते हुए दिखाई देंगे। इसके अलावा जो तीसरा कंसीडर किया गया है वो अपॉइंट, वो जो सुभाष लिंगार्डी जी हैं उनको फिर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के रूप में कंपनी पाँच साल के टेन्योर के साथ ये बनाते हुए नजर आ रही है, जिनका कारोबार पाँच जनवरी से शुरू हो गया है दो हज़ार चौबीस से। और इन्हीं पे ये वोटिंग हुई है। और इनके अगर वोटिंग की बात करें तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि ये सारे सौ परसेंट की लगभग वोटिंग के साथ ये इनको अप्रूवल मिलता हुआ दिखाई दे रहा है और इनको सौ परसेंट जो वोटिंग है वो प्राप्त होती हुई दिखाई दे रही है। अर्थात ये जो अपॉइंटमेंट किया गया है वो फिलहाल उनको अप्रूवल दे दिया गया है, अपना टेन्योर संभालते हुए दिखाई देंगे। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि क्यू थ्री का रिजल्ट इसका तो ज़बरदस्त आया ही है, साथ ही साथ इसके मैनेजमेंट में भी कुछ बदलाव देखे जा रहे हैं। बात करें आज के डिलीवरी पैटर्न की, तो सात तारीख को जब मार्केट बंद हुआ है उस समय ये फिलहाल लगभग दो लाख तैंतीस हज़ार शेयर जो है इसमें ट्रेड होते हुए नजर आए हैं और जिसमें से लगभग डेढ़ लाख जो शेयर हैं डिलीवरी के रूप में उठते हुए दिखाई दिए हैं और ये लगभग चौंसठ से पैंसठ परसेंट होते हैं। अर्थात इसमें ट्रेडर के साथ साथ जो इन्वेस्टर हैं वो भी अच्छा खासा सक्रियता उनकी दिखाई दे रही है। बात कर लें थोड़ा सा चार्ट पैटर्न की, क्योंकि Q3 का जब रिजल्ट आया है छः फरवरी को, उसके बाद दो ट्रेडिंग सेशन हो गया। तो इसमें हम अगर देख लें कि ये जो रिजल्ट Q3 का निकल के सामने आया है उसको बाजार ने कैसे लिया है, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि आज इसमें एक परसेंट की तेज़ी देखी गई है और बाजार ने इसे पॉजिटिव लिया है। और अगर हम बात करें आज के कारोबार की, तो एक परसेंट की तेज़ी के साथ ये लगभग चालीस रुपये के आसपास बंद होता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन एक समय ऐसा आया था कि ये चालीस रुपये से ऊपर भी जाता हुआ दिखाई दिया था, लेकिन जैसे ही मार्केट बंद होता हुआ दिखाई दिया इसमें जो है प्रॉफिट बुकिंग देखी गई और ये फिलहाल उनतालीस रुपये पैंतालीस पैसे पे बंद होता हुआ दिखाई दिया है। वहीं अगर हम बात करें पाँच दिन के चार्ट पैटर्न की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं पाँच दिन में पाँच परसेंट का रिटर्न निकाल के ये कंपनी देते हुए नजर आई है। एक महीने की अगर हम बात करें तो इस कंपनी ने दस परसेंट का रिटर्न निकाल के दे दिया है, जबकि छः महीने की अगर हम बात करें तो इस कंपनी ने अपने शेयर होल्डरों को लगभग अड़तालीस से उनचास परसेंट का रिटर्न निकाल के दे दिया है। वहीं अगर हम ईयर टेल डेट की बात करें तो सत्रह परसेंट का, जबकि एक साल की अगर हम बात करें तो इस ये कंपनी दो सौ तेईस परसेंट का रिटर्न निकाल के अपने शेयर होल्डर को दे चुकी है। अर्थात एक साल में ही इसने अपने शेयर होल्डर को पूरा मालामाल कर दिया है। वहीं अगर हम मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो ये जो कंपनी है अपने शेयर होल्डरों को एक सौ उन्नीस से बीस परसेंट का रिटर्न निकाल के देते हुए नजर आई है, क्योंकि ये जो कंपनी लिस्ट हुई थी दो हज़ार इक्कीस में ये सत्रह रुपये पंचानवे पैसे पे, तब से लेके अभी तक ये एक सौ बीस परसेंट का रिटर्न निकाल के दे चुकी है। तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो जिसमें हमने क्यू थ्री जो रिजल्ट आया उसको पूरा डिटेल से जानकारी ले ली, साथ ही साथ इसके बाद जो मैनेजमेंट में बदलाव हुए हैं उसके भी बारे में जान लिया। जो रिटेल इन्वेस्टर है उनसे एक ही चीज़ कहना चाहेंगे कि ये जो कंपनी है इसका भविष्य तो बहुत अच्छा खासा दिखाई दे रहा है, लेकिन इसमें कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले इस कंपनी के बारे में पूरा फुल एनालिसिस करने के बाद ही कोई भी इन्वेस्टमेंट करिए। और जब भी इसमें इसमें इन्वेस्टमेंट करिए अपनी वित्तीय सलाहकार से संपर्क करते हुए ही कोई भी इन्वेस्टमेंट करिए, क्योंकि ये जो वीडियो है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाया जा रहा है, सिर्फ और सिर्फ जानकारी देने के लिए बनाई जा रही है। तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो। इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट करना तो बिल्कुल ना भूलें, ताकि नए वीडियो के जो अपडेट्स है आपको ऐसे ही समय समय पर मिलता रहे। जय हिंद दोस्तों।